CUET special programme में एक बार फिर से आपका स्वागत है। इस एपिसोड में हम उन प्रश्नों को देखेंगे जो आपके परीक्षा के लिहाज से महत्वपूर्ण साबित हो सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न है, रुडोल्फ विर्चो ने सेलुलर पैथोलॉजी नामक निबंध किस वर्ष प्रकाशित किया था? विकल्प ए 1865, विकल्प बी 1835, विकल्प सी 1845 या विकल्प डी 1855। इसका सही उत्तर है विकल्प डी 1855। रुडोल्फ विर्चो ने 1855 में सेलुलर पैथोलॉजी शीर्षक से एक निबंध प्रकाशित किया। इस निबंध में उन्होंने घोषणा की कि प्रत्येक कोशिका दूसरी कोशिका से उत्पन्न होती है। दूसरा प्रश्न है, रसोई घर में किस उपापचय प्रक्रिया द्वारा आप दही, पनीर और सौकर कूट जैसे खाद्य पदार्थ बना सकते हैं? विकल्प ए पॉस्चराइजेशन, विकल्प बी फर्मेंटेशन, विकल्प सी कंडेंसेशन या विकल्प डी स्टीमिंग। जिसका सही जवाब है विकल्प बी फर्मेंटेशन। फर्मेंटेशन एक चयापचय प्रक्रिया है जो एंजाइम की क्रिया के माध्यम से कार्बनिक सबस्ट्रेट में रासायनिक परिवर्तन उत्पन्न करती है। इसे संकीर्ण रूप से ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में कार्बोहाइड्रेट से ऊर्जा निकालने के रूप में परिभाषित किया जाता है। अगला प्रश्न है, faster than lightning my story किसकी आत्मकथा है? विकल्प ए हिमा दास, विकल्प बी दुती चंद, विकल्प सी उसैन बोल्ट या विकल्प डी पीटी उषा। इसका सही उत्तर है विकल्प C Usain Bolt. Usain Bolt Jamaica के एक धावक हैं जिन्हें अब तक का सबसे तेज धावक माना जाता है। बता दें कि अपनी आत्मकथा में उसैन ने अपनी कहानी अपने शब्दों में बयां की है। अगला प्रश्न है, स्वतंत्र भारत की लोकसभा का पहला सत्र कब आयोजित हुआ था? विकल्प ए 13 मई 1952, विकल्प बी 13 जून 1952, विकल्प सी 13 मई 1951 या विकल्प डी 13 जून 1951। इसका सही उत्तर है विकल्प ए 13 मई 1952। स्वतंत्र भारत की लोकसभा का पहला सत्र 13 मई 1952 को आयोजित हुआ था। अगला प्रश्न है, कला मंडलम राजन को किस नृत्य शैली के लिए संगीत नाट्य अकादमी पुरस्कार मिला? विकल्प ए भरतनाट्यम, विकल्प बी ओडिसी, विकल्प सी कथकली या विकल्प डी कथक। इसका सही उत्तर है विकल्प सी कथकली। श्री कला मंडलम राजन को कथकली में उनके योगदान के लिए संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार प्रदान किया गया है। अगला प्रश्न है, किस मंत्रालय ने स्टार्टअप इंडिया सीड फंड योजना शुरू की? विकल्प ए वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय, विकल्प बी वित्त मंत्रालय, विकल्प सी कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय या विकल्प डी कपड़ा मंत्रालय। इसका सही उत्तर है विकल्प ए वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय। रेलवे, वाणिज्य एवं उद्योग, उपभोक्ता मामले, खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण मंत्री ने स्टार्टअप इंडिया सीड फंड योजना यानी SISFS का शुभारंभ किया। इस फंड का उद्देश्य स्टार्टअप्स को अवधारणा के प्रमाण, प्रोटोटाइप विकास, उत्पाद परीक्षण, बाजार में प्रवेश और व्यावसायीकरण के लिए वित्तीय सहायता प्रदान करना है।
अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद धन विधेयक की परिभाषा से संबंधित है? विकल्प ए अनुच्छेद 120, विकल्प बी अनुच्छेद 100, विकल्प सी अनुच्छेद 115 या विकल्प डी अनुच्छेद 110। तो इसका सही उत्तर है विकल्प डी अनुच्छेद 110। संविधान का अनुच्छेद 110 धन विधेयक से संबंधित है। अगला प्रश्न है, कार्बनिक यौगिकों का वह वर्ग जिसमें दो एल्काइल समूहों के बीच ऑक्सीजन होता है उसे क्या कहते हैं? विकल्प ए शराब, विकल्प बी एल्डिहाइड, विकल्प सी कीटोन या विकल्प डी इथर। तो इसका सही उत्तर है विकल्प डी इथर। कार्बनिक यौगिकों का वह वर्ग जिसमें दो एल्काइल समूहों के बीच में ऑक्सीजन होती है इथर कहलाता है। अगला प्रश्न है, पृथ्वी की वह परत जो क्रस्ट को कोर से अलग करती है वह क्या कहलाती है? विकल्प ए समताप मंडल, विकल्प बी मेंटल, विकल्प सी मैग्मा परत या विकल्प डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है विकल्प बी मेंटल। मेंटल क्रस्ट के नीचे और कोर के ऊपर स्थित है। यह आयतन के हिसाब से सबसे बड़ी रासायनिक परत है जो क्रस्ट के आधार से लेकर लगभग 2900 किलोमीटर की गहराई तक फैली हुई है। अगला प्रश्न है, कौन से पारिस्थितिक विद वर्ष 1896 में इंडियाना ड्यून्स में पादप जीवन का अध्ययन करने के लिए प्रसिद्ध है? विकल्प ए रॉबर्ट मैकआर्थर, विकल्प बी जी एल्विन हचिनसन, विकल्प सी हेनरी चांडलर काउल्स या विकल्प डी एल्डो लियोपोल्ड। तो इसका सही उत्तर है विकल्प C Henry Chandler Cowles. Henry Chandler Cowles एक अमेरिकी पारिस्थितिक विद थे जो कि वर्ष 1896 में इंडियाना ड्यून्स में पौधों के जीवन का अध्ययन करने के लिए प्रसिद्ध हैं। अंत में आइए नोट करते हैं आज का अभ्यास प्रश्न। दिल्ली उच्च न्यायालय ने किस वर्ष तक हिमाचल प्रदेश पर अधिकार क्षेत्र का प्रयोग जारी रखा? विकल्प ए 1969, विकल्प बी 1967, विकल्प सी 1971 या विकल्प डी 1968।